इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आया हो दुनिया की सबसे फास्ट रेलवे जिनकी स्पीड के बारे में जानकर आपके होश उड़ जाएंगे यह ट्रेन जर्मेनी की सबसे तेज रफ्तार वाली ट्रेन है इसकी मैक्सिमम स्पीड 2-5 मिल पर आवर है मतलब 2-5 मिल प्रती घंटा है यह ट्रेन अकेले करीब 2 बिलियन लोगों को हर साल सफर कराती है जहाँ यह ट्रेन पूरे जर्मेनी में चक्कर लगाती है और इसी दोस्तों इसे वेस्टन रेलवे या फिर मकाम अदिना हाइस्पिड रेलवे कहा जाता है जो कि साओधी अरिविया की सबसे फास्टेस ट्रेन है इस ट्रेन को बनाने के लिए 9.4 बिलियन डॉलर का खर्चा आया था यह ट्रेन दुनिया की 10 सबसे तेज ट्रेन में आती है इ इस ट्रेन हर साल 60 मिलियन पैसिंजरर को एक जगा से दुसी जगा पहुचाती है इस ट्रेन की स्पीड करीब 217 मिल पर आवर है नमबर एट रेंटफे एवी ये टेन स्पेनिश नैशनल रेलवे रेंटफे दौरा उप्रेट की जाती है इसकी स्पीड 217 मिल्स पर आवर है 1295 से चल रही है ट्रेन अपनी स्पीड के लिए सबसे ज्यादा जानी जाती है ये टेन स्पेन की फास्टर्स टेन है ये टेन हर सार इसकी स्पीड के साथ 20 मिलियन पेसेंजर को ट्रैवल कराती है दोस्तो इस टेन की कन्यक्टिंग लाइन पूरे स्पेन में है और जर्मपनी की कुछ हिस्सों में भी ये टेन पहुच जाती है वही हम आखड़ी की बात करें तो Spanish AVE system पूरी यूरोप का highest rail network है इस company ने कुछ ऐसे train भी बनाए है जो पूरी यूरोप का चक्कर लगाती है तहाए यह speed में चलने वाली सबसे सस्ती train है जो पूरे Spain के दर्शन कराएंगी इसके ticket की कीमाथ बहुत ही कम है यह train इटालियन स्टेट रेल्वे उपरेटर दोबरा उपरेट की जाती है अगर हम इस train की speed की बात करें तो यह आराम से 220 मिल पर आवर की speed में चल सकती है दोस्तों इस train में आराम से 470 लोग बैट सकते हैं यह train पूरे इटली को एक्स्पोल करने के लिए बेस्ट है दोस्तों इस train को बनने के लिए कई सालों का समय लग गया 2012 में यह train चलना शुरू हुई दोस्तों इसकी top speed 223 मिल पर आवर है यह train काफी रफतार से चलती है दोस्तों इस train को बनने के लिए लगबग 100 मिलियन यूरो लगे थे और लगबग 132 मिटर लंबी इस train में 245 से लेकर 446 लोग बैठ सकते हैं और इन सभी चीज़े को देखा जाए तो यह train बहुत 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 है दोस्तों जापान की शिंकेंसेन E5 और H5 दोनों ही एक्वल प्लेस पे आती है जो साल 2014 और 2015 में बनकर तायार हुई इसकी स्पीड 224 मिल पर आवर है यह दोनों train इस जापान रेलवे दोरा उपरेट की जाती है यह दोनों ही train हिताची और कावसा की हेवी इंडस्ट्री में दोरा बनाई गई थी इस train को बनने में करीब 200 मिलियन डॉलर का खर्चा आया था दोस्तों यह train 2002 में बनी थी 200 मिटर की लंबी यह train बड़ी शांदा तरीके से बनाई गई है जहाँ यह स्पेन की टेक्नोलोजी का इस्तिमाल करके इस train की स्पीड 227 मिल पर आवर तक जा सकती है हम आपको बता दे कि यह train अपनी हाय प्रफॉर्मंस और एफिशेंसी के लिए जानी जाती है इस train में कुल मिला के 400 लोग बेट सकते हैं दोस्तों यह train चाइना में मौजूद है इस train को Chinese company CSR Corporation Limited द्वारा डेवलोप किया गया था दोस्तों इस train की top speed 235 मिल पर आवर है दोस्तों यह दुनिया की 3rd number की सबसे fastest train है इस train को फुरी तरह बनाने में 5 साल का समय लग गया था दोस्तों उम्मीद है आपको अपने दोस्त और होस्ट अहमद के वीडियो में मज़ा आ रहा हुआ तो वीडियो को लाइक करते चलिए दोस्तों आपको जानकर यह हैरानी होंगी कि यह train भी चायना की है यह train वीजिंग से शांगाय तक सफर कराती है इस train को CRRC 2.0 डेलोप किया गया है अगर हम इसकी speed की बात करें तो इसकी maximum speed to 49 मिल्स पर आवर है यह Chinese train fast और comfortable है नमबर वन पर है शांगाय मेगलेव दोस्तों हमारी सबसे fastest सबसे तेज ट्रेन जो है वो शांगाय मेगलेव है इस train की fastest speed 267 मिल्स पर आवर है और इसके अंदर 574 पैसेंजर एक बार में ट्रैवल कर सकते है दोस्तों इस train का टिकेट बहुत ही सस्ता है जाहिए train हर 10-15 मिट में चला करती है दोस्तों इस यूडियो के बारे में आपका जो भी ख्याल है हमें कमेंट करके ज़रू बताना और ऐसे ही इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर देना Have a nice day